नमस्कार दोस्तों, मैं Avinash Kumar J S Astrovastu में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं एक बार फिर से। आज हम जो विषय लेके आए हुए हैं वो है मैरिज को लेके, किस प्रकार हम अपनी कुंडली में शादी विवाह को देखते हैं, कौन से घर विवाह के कारक होते हैं। तो जनरली हम लोग कुंडली में सातवें घर से विवाह को देखा जाता है, शादी को देखा जाता है। The seventh house mainly refer to marriage, wife और हस्बैंड एंड मैरिटल हैप्पीनेस। अर्थात कहने का मतलब है कि सातवें घर से जनरली हम लोग शादी को, पति और पत्नी और उसके वैवाहिक जीवन में खुशियां को देखा जाता है। In analyse the seventh bhav, due considerations must be given to three important factor, the house, the lord and the karaka, who is his case would be Venus. अर्थात कहने का मतलब है कि सातवें भाव को जो हम लोग विश्लेषण करते हैं उसका जो प्राइम कंसिडरेशन है, जो हम लोग को प्रमुख विश्लेषण करना चाहिए उसके घर से, उस घर के स्वामी और उस घर के कारक जो कि शुक्र होते हैं, उससे सबसे पहले हमें विश्लेषण करना चाहिए, देखना चाहिए। There are the secondary considerations also, the occupant of the seventh house and the planet associating with the seventh lord. और जो सेकेंडरी कंसिडरेशंस है वो हम लोग देखते हैं कि सातवें घर में कौन से ग्रह बैठे हुए हैं और सातवें घर का जो स्वामी है वो किस ग्रह के साथ स्थित है, किस भाव में। इसके बाद ही हम लोग एनालाइज कर सकते हैं कि हमारी शादी कब होगी, कैसे होगी, शादी के बाद हमारे वैवाहिक जीवन कैसे रहेंगे, इत्यादि सारे चीज़ों का अध्ययन किया जाता है। दोस्तों, हमें आपसे आग्रह करना चाहता हूं कि आप हमारे वीडियो को अंत तक देखें, तभी आपको कुछ समझ में आ पाएगी कि मैं क्या आपको समझाना चाहता हूं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं ये कहना चाहता हूं कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर अवश्य करें कि हमारी जो महत्वपूर्ण जानकारियां हैं बहुत लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए समय को बर्बाद न करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं कि हमारे जो सातवें घर के जो स्वामी हैं, जो सातवें घर का जो भाव है या सातवें घर का जो कारक ग्रह शुक्र है, वो अपनी जो रिजल्ट कब देंगे। तो हम आपको हमेशा कहते आते हैं, कोई भी इवेंट जो भी ग्रह उससे रिलेटेड है, जो उस घर में ग्रह है, जो उस घर को एक्सपेक्ट कर रहा है, जो देख रहा है, संबंध बना रहा है, और उस घर के कारक अपने जो महत्वपूर्ण, अपने जो मजबूती से जो भी फल देंगे वो अपनी दशा में देते हैं और अपनी अंतरा में देते हैं। तो हम लोग चलिए बात करते हैं। तो हम लोग आज से शुरू करने जा रहे हैं तीन सेक्शन होगा। एक होगा कि सातवें घर का जो स्वामी है, यदि हमारे कुंडली के बारहों घर में जिस घर में भी हो तो क्या फल देता है। दूसरा हम लोग बात करेंगे कि सातवें घर में जो ग्रह स्थित है वो हमारे कुंडली में विवाह से रिलेटेड क्या फल देंगे। और तीसरा, यदि हमारे सातवें घर का स्वामी किसी हाउस, किसी घर, किसी भाव में बैठा हो और साथ में उस घर का स्वामी भी उसी घर में बैठा हो, तब क्या रिजल्ट आएगा, क्या परिणाम आएगा शादी को लेकर। क्या हमारी शादी अच्छी रहेगी या क्या हमारी शादी खराब रहेगी, क्या शादी में डिले होगी या शादी नहीं होगी, इत्यादि सारी जानकारियाँ हम आपको प्रोवाइड करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। यदि मान लीजिए आपकी कुंडली में सातवें घर का जो स्वामी है वो हम कैसे जानें, तो आप लोग भली भांति जानते होंगे कि सातवें घर के स्वामी को हम लोग किस प्रकार देखें। हमने एक चार्ट यहाँ लगा कर रखा हुआ है, राशियों के नाम और स्वामियों के नाम। मान लीजिए कि आपकी जो कुंडली है वो मेष लग्न की कुंडली है, तो सातवां घर कौन सा हो गया, तुला घर हो गया, तुला राशि उस होगी, उसके स्वामी कौन, शुक्र हो गए। तो वो शुक्र जो हो गए वो हमारे सप्तमेश हो गए, सातवें के स्वामी हो गए। अब मान लीजिए कि आपकी जो कुंडली है वो वृषभ लग्न की कुंडली है, तो सातवें घर में कौन सी राशि आ गई, वृश्चिक राशि, उसके स्वामी कौन से हो, मंगल हो गए। उसी प्रकार मान लीजिए कि आपकी लग्न जो है मिथुन राशि लग्न की कुंडली है, तो सातवें घर में कौन, धनु राशि हो गई, उसके स्वामी कौन हो गए, गुरु हो गए। उसी प्रकार यदि मान लीजिए आपकी कुंडली कर्क लग्न की कुंडली है, तो सातवां घर कौन सा हो गया, कैप्रिकॉर्न मकर राशि, उसके स्वामी शनि हो गए। और शनि हमारे जिस भी भाव में, जिस भी घर में बैठे हुए हैं, तो क्या फल देंगे शादी को लेकर, शादी विवाह के लेकर क्या फल देंगे, तो यही हम लोग आज बात करेंगे। अब मान लीजिए कि सातवें घर का स्वामी हमारे कुंडली के पहले घर अर्थात लग्न में है, तो क्या फल देंगे। तो वैसे व्यक्ति किसी से भी शादी कर सकता है जिसे वह बचपन से जानता हो या जिसे उसी घर में लाया गया है। व्यक्ति की पति या पत्नी एक स्थिर और परिपक्व व्यक्तित्व की होगी। वह बुद्धिमान और पेशेवर की तरह किसी भी स्थिति को समझने वाला होगा। दोस्तों, यदि उसी सातवें घर का स्वामी सप्तमेश यदि लग्न में पहले घर में पीड़ित है, कमजोर है, तो उस व्यक्ति की जो यात्राएं हैं बहुत होगी, बहुत ज़्यादा यात्रा करेगा दोस्तों। साथ में यदि मान लीजिए सातवें घर का स्वामी सप्तमेश लग्न में पीड़ित है, साथ में सातवें घर का जो कारक शुक्र है वो भी पीड़ित है, तो वैसा जो व्यक्ति होता है वो कामुक होता है।
और वो विपरीत लिंग के साथ गुप्त संबंध की तलाश लगातार करता रहेगा। ऐसा हो सकता, कोई जरूरी नहीं यही हो। बाकी सारी चीज़ देखने के लिए हमें पूरी कुंडली का विश्लेषण करना पड़ता है। अब मान लीजिए सातवें घर का स्वामी हमारे कुंडली के दूसरे घर में, दूसरा घर क्या बताता? हमारे धन को बताता, संचित धन को, हमारे कुटुंब को भी बताता है, हमारे परिवार को बताता है। यदि मान लीजिए यहाँ सातवें घर का स्वामी सप्तमेश यदि मजबूत है, अच्छी स्थिति में, तो वैसे व्यक्ति को महिलाओं से या विवाह के माध्यम से जो भी धन दौलत की प्राप्ति होगी, कहने का मतलब है कि उनकी जो पत्नी होगी या जो पार्टनर होगा, पति या पत्नी, वो अमीर घराने से होगा, अमीर होगा, या आपको डौरी मिल सकती है, दहेज मिल सकती है, उस प्रकार आपको धन की प्राप्ति होगी यदि हमारे सप्तमेश मजबूत है दूसरे घर में। वही यदि सप्तमेश सातवें घर का स्वामी यदि प्रीत है, कमजोर है, तब भी धन की प्राप्ति होगी, लेकिन वो क्या होगी, वैश्यावृत्ति से, महिलाओं के व्यापार के रूप में घृणित कामों से पैसा कमा सकते हैं आप। ऐसे व्यक्ति मृत्यु समारोह अर्थात श्राद्ध में दिए गए जो भोजन होते हैं वो खा सकते हैं, या ऐसे ही भोजों को वो हमेशा तलाशते रहते हैं। वही यदि दूसरा घर का में यदि कोई दुस्वभाव राशि हो, अर्थात मिथुन राशि, कन्या राशि, धनु राशि और आपको मीन राशि हो, और साथ में यदि पीड़ित है हमारे सप्तमेश, तो एक से ज़्यादा विवाह होने की भी संभावना हो सकती है। यदि मारक की दशा चालू है तो जातक सातवें के स्वामी की अवधि के दौरान मर भी सकता है या मृत्यु तुल्य कठिनाइयाँ उसको पा सकता है। वैसा व्यक्ति के पास एक हंसमुख दिमाग होता है और हमेशा वो कामुक रूप से झुका रहता है या कामुकता की तरफ, अनैतिक संबंध की तरफ वो झुकाव उनको बना रहता है। उसी प्रकार यदि मान लीजिए हमारे सातवें का स्वामी सप्तमेश यदि हमारे तीसरे घर में, तीसरा घर हमारे पराक्रम का घर बताता है, तीसरा घर हमारे भाई बहनों का भी घर बताता है, तो यदि हमारे सातवें घर के स्वामी सप्तमेश तीसरे घर में मजबूत स्थिति में है, शुभ ग्रह से दृष्ट है, कोई भी पाप ग्रह उसके साथ युक्त नहीं है या दृष्टि नहीं डाल रहा है, तो उसके जो भाई बहन होते हैं बहुत भाग्यशाली होते हैं। उसके भाई बहन विदेश में भी रह सकते हैं। वहीं यदि सातवें घर का स्वामी सप्तमेश यदि कमजोर है तीसरे घर में, तो वही भाई बहन वैवाहिक शादी, विवाहित साथी पति या पत्नी के साथ अनैतिक संबंध में भी लिप्त हो सकते हैं दोस्तों। साथ ही उसके जो सब भाई हैं, चचेरे भाई बहन का भी दुर्भाग्य खराब रहता है। ज़्यादातर अधिकांशतः केसों में ये सारे जो कष्ट हैं वो महिलाओं पर ही लागू होती है या महिलाएं ही सर्वाइव करती है। उसी प्रकार मान लीजिए सातवें घर का स्वामी सप्तमेश यदि चौथे घर में है अच्छा है, कहीं चौथा घर केंद्र का कहलाता है, यदि शुभ स्थिति में मजबूत स्थिति में है तो वो कई बच्चों और सुख सुविधाओं के साथ एक भाग्यशाली और खुशहाल विवाहित साथी देता है। व्यक्ति को उच्च शिक्षा, योग्यता और कई मकानों, वाहनों के मालिक होने का भी लाभ हो सकता है दोस्तों। वहीं यदि सप्तमेश चौथे घर में पीड़ित है तो एक अपरिपक्व और मतलबी साथी के माध्यम से घरेलू सद्भाव खराब भी हो सकता है आपके। वही जातक अपने विचारों के कारण अंतहीन समस्या, अर्थात जिसका कोई अंत नहीं है, घिर सकता है। यदि वही सप्तमेश यदि पीड़ित है, साथ में एक या एक से अधिक पाप ग्रह से वो दृष्ट है, पीड़ित है, तो वैसे व्यक्ति की जो पत्नी होती है वो चरित्रहीन होती है। अब हम लोग बात करते हैं, मान लीजिए सप्तमेश सातवें घर का स्वामी यदि हमारे पांचवें घर में, वो हमारे त्रिकोण का घर कहलाता, वो भी शुभ घर कहलाता है दोस्तों। तो इस कंडीशंस में व्यक्ति की जो शादी वो जल्दी होती है, अर्थात अर्ली मैरिज ये हमें दर्शाता है। और साथ में जो उसके पार्टनर होते हैं, वाइफ या हस्बैंड, एक संपन्न और अच्छे परिवार से बिलोंग कर सकते हैं। पति या पत्नी परिपक्व होंगे और जातक को हमेशा फायदा वो मिलता रहेगा। वही यदि सातवें का स्वामी कमजोर है पांचवें घर में, तो कोई संतान नहीं हो सकती है, ऐसा बहुत सारे कुंडलियों में देखा गया है दोस्तों। यदि गंभीर रूप से बहुत ज़्यादा पीड़ित है तो पत्नी, जो उसकी पत्नी है पर पुरुष गमन या पति है पर स्त्री गमन आचरण के माध्यम से किसी को भी समस्या हो सकती है दोस्तों। यदि सातवें का स्वामी पर शुभ और प्रीत मतलब अशुभ ग्रह का प्रभाव पड़ रहा, दोनों का पड़ रहा है, तो वैसा व्यक्ति को केवल संतान के रूप में लड़की ही हो सकती है। ये भी बहुत सारे कुंडलियों में देखा गया है। विदेशी स्रोतों के माध्यम से कार्यालय के कर्मचारियों, ऑफिसर्स को परेशानी की संभावना हो सकती है दोस्तों। व्यक्ति के पास एक अच्छा चरित्र होता है। उसी प्रकार मान लीजिए यदि सातवां का स्वामी सप्तमेश हमारे छठे घर में हो, छठा घर हमारा ऋण, रोग, शत्रु को बताता है, तो वैसे व्यक्ति यदि शुभ है सातवेश, तो वैसे व्यक्ति के दो विवाह हो सकते हैं। जनरली एक विवाह वो अपने चचेरे बहनों से करते हैं, चाचा की बेटी उटी या परिवार में किसी भी लड़की से वो करते हैं। यदि सतवें का स्वामी बुरी तरह से माए छठे घर में पीड़ित है, कमजोर है, आपको परेशान है और साथ में कारक जो उसके शुक्र होते हैं वो भी बीमार है, दुर्बल है, तो वैसे व्यक्ति नपुंसकता और कई गंभीर बीमारियों से भी पीड़ित हो सकता है दोस्तों। शादी से पति की खुशी को नकार कर जातक की पत्नी बीमार और ईर्ष्यालु हो सकती है दोस्तों। यदि शुक्र छठ मतलब उस कुंडली में अच्छे जगह पर स्थित हो, लेकिन सातवें का स्वामी सप्तमेश यदि पीड़ित है छठे घर में, तो वैसे व्यक्ति को बवासीर की बीमारी भी हो सकती है। यदि शुक्र कमजोर है लेकिन पीड़ित नहीं है तो कुछ नासमझी, उतावलापन, असावधानी कृत के माध्यम से किसी से वैवाहिक साथी को छोड़ सकता है या खो सकता है दोस्तों। अब उसी प्रकार मान लीजिए कि सतवें का स्वामी सप्तमेश खुद सतवें घर में हो, बहुत अच्छा, अच्छी स्थिति में बहुत अच्छे परिणाम वो अपने दशा में देंगे, अपने अंतरा में देंगे। यदि देंगे, यदि अच्छी स्थिति में शुभ ग्रह से दृष्ट हो, शुभ ग्रह का प्रभाव पड़ रहा हो, तो ऐसे व्यक्ति का जो आपको व्यक्तित्व होता है वो आकर्षण और चुंबकीय होता है। महिलाएं उसकी तरफ झुकी रहती है, उससे गठबंधन करने के लिए, शादी करने के लिए लायक रहती है। वही यदि जातिका की कुंडली है तो पुरुष लोग उसके पीछे पड़े रहते हैं, उसके सुंदरता में, उसके गुण के पीछे पड़े रहते हैं, उससे वो गठबंधन करने के इच्छुक रहते हैं। पति पत्नी, वाइफ हस्बैंड जो है प्रतिष्ठित और सामाजिक प्रतिष्ठा के परिवार से आने वाले एक न्यायी और सम्मानित व्यक्तित्व होता है उसका। अगर वही सप्तमेश यदि पीड़ित है, सातवें घर में कमजोर है, तो एक अकेला जीवन, एकांकी जीवन, जीवन को जीने को भी बताता है, अर्थात पत्नी रहित, दोस्तों रहित वो जीवन जीता है। और यदि हम लोग उस व्यक्ति से शादी की बातचीत करते तो उसके माध्यम से उसे नुकसान भी होता है दोस्तों। तो यही है आज हम जो बताना चाह रहे हैं एक से लेकर सात घर तक का क्या क्या हमारे यदि सप्तमेश यदि पहले घर, दूसरे घर, तीसरे, चौथे, पांचवें, छठे, सातवें घर में रहते हैं तो किस प्रकार फल देते हैं। ये कि कोई जरूरी नहीं यही फल आपको देंगे। उसके साथ साथ हमें सारी कुंडली का भी विश्लेषण करना पड़ता है कि क्या हमारी कुंडली में जो कारक ग्रह की क्या स्थिति है, शुभ ग्रह की क्या स्थिति है, पाप ग्रह की क्या स्थिति है। अब जो बाकी के जो आठवें घर से लेकर बारहवें घर तक का जो प्रभाव है, फल है सात सतवें इसका, वो अब मैं आपको अगले वीडियो में दूंगा। यदि आपको किसी प्रकार के भी इस वीडियो में त्रुटि दिख रही हो, कुछ गलतियां दिख रही हों, तो आप हमें कमेंट करें और मैं उसे सुधारने की कोशिश करूंगा। यदि अच्छी लगी तो वो भी कमेंट करेंगे, सर वीडियो अच्छी है। उससे मुझे क्या होता है कि एक कॉन्फिडेंस मिलता है और मैं और वीडियो आपको बनाता रहूँगा। तो इसी के साथ मैं आज का यह वीडियो ख़त्म करता हूँ दोस्तों। जय माता दी, धन्यवाद दोस्तों।